हाय मैं आज आपको बताऊँगी कि हम गर्ल्स की सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम क्या है, जो कोई बोल नहीं पाता है, लेकिन फेस हर कोई करता है। सबसे पहले हमारा जो शोषण होता है, वो हमारे अपने घर से स्टार्ट होता है, सबसे पहले। स्टार्टिंग से ही वो जैसे ही होश में आती हैं, उनको ये एहसास कराया जाता है कि आपको चाय बनाने आना चाहिए, आपको झाड़ू पोछा आना चाहिए, आपको बर्तन आना चाहिए। ज़रूरी है दूसरे के घर जाओगे, ससुराल में जाओगे तो कैसे करोगे? किसी भी आंटी मम्मी को बुरा लगे फॉर काइंडली इन्फॉर्मेशन मैं सबको बता दूँ कि सबसे ज़्यादा शोषण आप लोग खुद करते हो। ससुराल वाले कुछ नहीं करते हैं। ससुराल वाले तो बाद में जो करते हैं, उनसे तो हम एक बार बोल भी सकते हैं कि नहीं, मैं क्यों करूँ, ये भी कर सकती हैं, आप भी कर सकते हो, हम साथ में मिल के कर लेते हैं, लेकिन सब जो हमारे अपने घर वाले होते हैं ना, वो नहीं समझते इस बात को। सबसे ज़्यादा अगर लड़कियों को करियर में उनको प्रॉब्लम आती है तो उनका स्टार्टिंग जो होता है ना, उनके अपने पेरेंट्स बर्बाद करके रखते हैं, खासकर ये मिडिल क्लास में होता है और कई जगह पर तो ये अपर क्लासेस में भी होता है। सो प्लीज़ आप अपने गर्ल्स को, अपनी डॉटर्स को भी उतना ही सपोर्ट करो, ठीक है? ससुराल वालों का चिंता छोड़ दो, ससुराल तो हम अठारह, बीस, बाईस साल के बाद जाएँगे, तब तक हम कुछ ना कुछ बन सकते हैं अगर आप लोगों का सपोर्ट होता तो। सारी गर्ल्स को यही प्रॉब्लम होती है, उनके भाई, उनके पापा, उनकी मम्मी सब लोग उन पर प्रेशर बनाते हैं, तुम्हें काम आना चाहिए। मैं कहती हूँ काम कितने दिनों का काम है, कौन सा काम अगर हमें ऐसा है कि हम नहीं सीख सकते? काम अगर करना है तो एक घंटे, दो दिन, एक हफ्ते में भी प्रैक्टिस हो सकती है रोटी बनाने की, चावल बनाने की और खाना बनाने की। So please.